बड़ी जवानकारी है हर्याणा एसीबी टीम की बड़ी कारवाई जो एनफोस्टमेंट अधिकारी असिस्टेंट कमिशनर गिरफतार किया किया सोनिपत में एपी एफो में स्कूल प्रबंधक से दो लाख रुपे लिये गए दो लाख के रश्वत लेते रंगे हातों गिरफतार किया किया है तो बड़ी जवानकारी आप तक पहुचवार है जहां बताते चले कि हर्याणा में एसीबी टीम की तरफ से ये बड़ी कारवाई की गए एनफोस्टमेंट अधिकारी और असिस्टन कमिशनर को गिरफतार किया गया है सोनिपत में इपी एफो में स्कूल प्रबंधक से दो लाख रुपे लिये थे दो लाख रिश्वत लेते रंगे हातों अधिकारी को गिरफतार किया गया है तो बड़ी अपडेट जोहां आपको बताते चोले कि एसीवी टीम की तरफ से ये हर्याणा में बड़ी कारवाई की गई है हमारे साथ असोसीट एडिटर अनिल कुमार जोड़ी हुए और ज्यादा जवानकारी लेंगे अनिल क्या कुछ जवानकारी मिल पारे है इस पूरे मामले को लेकर जवान बताया जवारा कि हर्याणा में एसीवी टीम की तरफ से बड़ी कारवाई की गई है और ये बड़ी गिरफतारी बताया जवारी है जी बिल्कुल हर्याना एंटी क्रेफ्शन ब्यूरो की कीम द्वारा क्रमचारी भुषे निरी संगठन में कारत एंफोर्श्मेंट अधिकारी मुकेश खंडेलवाल तथा पी एफ मिभाग के असिस्टेंट कमिशनर ने लंजन गुपता को दो लाक रुबे की रिश्वत ले जने रोब में घरतार किया गया है जे अरोपियों ने शिकायद करता से उसके विज्वत्याले से प्राथ पी एफ समंदी शिकायद का निव्टारा करने के बदले में रिश्वत कि मांग की थी इस मामले में एसी बी की टीम ने इंफोर्स्मेंट अधिकारी मुकेश खंडेल वाल को दो लाख रुपे की रिश्व लेती हुए रंगवाद गफ्तार किया है दोनों औरोपियों को गफ्तार करते हुए उनके खिलाब रोज तक के एंटी क्रप्शन ब्यूरो में मुकदमा दर्च करते हुए ये कारवाई की गई है बल्कुल तमाम जानकारी साजय करने के बहुत शुक्र यापका